Hi dear and welcome back to educaptain. So आज हमारा क्रिटिकल थिंकिंग का ये लास्ट सेशन होने वाला है और आज मैं आपसे बात करूंगा Statements and Arguments की। एंड आई होप यार क्रिटिकल थिंकिंग के सेशंस को, इस पूरी सीरीज को आप अच्छे से एंजॉय कर रहे हो, और अगर ऐसा है सो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। सो, सबसे पहले बात करता हूँ जो होमवर्क वाला क्वेश्चन मैंने आपको दिया था उसकी डिस्कशन कर लेते हैं। सो कोर्सेज ऑफ एक्शन हमने लास्ट सेशन के अंदर देखा था। सो, अगर आपने वो नहीं देखा था कोर्सेज ऑफ एक्शन को आप जरूर देख लीजिएगा। कहता है स्टेटमेंट दी हुई relatives of ministers are taking advantage of their influence and harass the poor and helpless. वो कहता है एक स्टेटमेंट दे दी कि जो रिलेटिव्स होते हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर आप मान लो आप एक मिनिस्टर हैं और आपके जो रिलेटिव्स हैं वो क्या कर रहे हैं, वो आपकी, अ, जो इन्फ्लुएंस है, आपका जो प्रभाव है उसका गलत फायदा उठा रहे हैं। लाइक कहीं पे दुकान पे चले गए तो फ्री में चीज़ें ले ली, इस तरीके से, और लोगों को हरास कर रहे हैं। सो कोर्स ऑफ एक्शन क्या होना चाहिए? Uh, people should vote for a person who has no relative. वो कहता है कि ऐसे इंसान को वोट देना चाहिए जिसका कोई रिलेटिव ही नहीं है। अब एक बात बताओ, सबसे पहले तो आपको वो लोग <laughs> ढूंढने पड़ेंगे, ठीक है, जिनके कोई रिलेटिव नहीं है, और ऐसा इंडिया में हो पाना तो पॉसिबल नहीं है। तो ये तो क्या है, एक नई मुसीबत खड़ी कर रहा है, ठीक है ना, और तो और जो नई मुसीबतें खड़ी कर दे ऐसा हम कोर्स ऑफ एक्शन नहीं ले सकते। आगे कहता है ministership should be given to a person who has no relative, people should vote for, अच्छा सॉरी सॉरी सॉरी, पहले कहता है पीपल शुड वोट, मतलब ऐसे लोगों को वोट करना चाहिए जिसके रिलेटिव ही नहीं है। अच्छा, तो मतलब एक बात होता है, पहले तो हम लिस्ट के अंदर देखें कि कौन सा ऐसा बंदा है जिसका कोई रिलेटिव नहीं है, उसको हम जो है वोट करेंगे, कैसी बात हो गई, ठीक है। फिर कहता है ministership should be given to a person who has no relative. वो कहता है कि मिनिस्टरशिप मतलब कि जो टिकट मिलती है इलेक्शन की वो देनी ही ऐसे बंदे को चाहिए जिसका कोई रिलेटिव ना हो। वाह, ये क्या बात है। तो ये भी हमारा जो है, ये हमारा, अ, एक वैलिड कोर्स ऑफ एक्शन नहीं है, सो क्या हो जाएगा, बोथ आर इनवैलिड। चलें आगे चलें। तो आज हमें शुरुआत करनी है स्टेटमेंट और आर्ग्यूमेंट की। अब ये स्टेटमेंट और आर्ग्यूमेंट है क्या, इसको बहुत ढंग से समझते हैं। देखो बच्चे, Arguments जो होते हैं हमारे, आर्ग्यूमेंट या तो हमारा एक स्ट्रॉन्ग आर्ग्यूमेंट होता है या तो एक हमारा वीक आर्ग्यूमेंट होता है, ठीक है। देखो आर्ग्यूमेंट आपने देखा होगा बहस होनी, जब डे वन हम ये क्रिटिकल थिंकिंग का पार्ट सीख रहे थे तो वहां पर भी मैंने आपसे बोला था सबसे पहले अज्यूम की जाती है बात को, अज्यूम किया जाता है, फिर उसके ऊपर कुछ एक्शन परफॉर्म किए जाते हैं और फिर उसके ऊपर बहस होती है। अब बहस या तो आप जो बात कहोगे वो बहुत स्ट्रॉन्ग सी बात कहोगे या तो आप बहुत ही बेकार सी बात कहोगे। तो वो क्या पैरामीटर्स है जिसके ऊपर आप ये चीज़ जज करते हो कि हाँ आपका जो आर्ग्यूमेंट है वो स्ट्रॉन्ग है या वीक है, तो उसी को जान लेते हैं ज़रा वो क्या-क्या हमारे पैरामीटर्स है। तो लेफ्ट हैंड साइड लिखेंगे हमारे कौन-कौन से स्ट्रॉन्ग आर्ग्यूमेंट होते हैं और राइट हैंड साइड लिखेंगे कौन-कौन से हमारे वीक Arguments होते हैं, ठीक है। तो पेन का कलर ले लेते हैं हम ज़रा ब्लू।
तो देखो बच्चे, स्ट्रॉन्ग आर्ग्यूमेंट हमारा कौन सा होता है? सबसे पहले जो चीज आपकी लॉ को डिफाइन कर दे। फॉर एग्जाम्पल आपने एक बात कह दी, मैंने कहा कि चल यार आईपीएल आ रहा है, एक काम करते हैं सट्टा लगा लेते हैं, ठीक है। तो मेरा जो फ्रेंड है उसने मुझे कहा कि भाई देख, अगर तू सट्टा लगाएगा सबसे पहले इलीगल है और इस इस एक्स वाई जी एक्ट के तहत तेरे को जेल भी हो सकती है। तो उसने ये एक बात कह दी, तो ये क्या हो गया, उसने मुझे लॉ का एक डायरेक्शन दे दिया। सो जो भी आर्ग्यूमेंट जिसमें एक लॉ की बात की जाएगी वो एक स्ट्रॉन्ग आर्ग्यूमेंट के अंदर काउंट किया जाता है। वही अगर मैं वीक आर्ग्यूमेंट की बात करता हूँ तो जो भी हमारे एम्बिगुअस आर्ग्यूमेंट होते हैं, ठीक है, जो हमारे एम्बिगुअस Arguments होते हैं वो वीक होते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने कहा कि लेट्स से मैं शुगर का पेशेंट हूँ, ठीक है, मेरे एक फ्रेंड ने कहा और मुझे मेरा जो है गुलाब जामुन खाने का मन कर रहा है, ठीक है, तो मेरे एक फ्रेंड ने तो मुझे सलाह दी कि देख भाई तु, तुझे शुगर है तो तुझे ये सब चीज़ें अवॉइड करनी चाहिए, इससे जो है तेरे को काफ़ी नुकसान हो जाएगा आगे, डॉक्टर्स इतनी अच्छी अच्छी मेडिसिन दे रहे हैं, उन वो मेडिसिन तुझे जो है वो उनका इम्पैक्ट तुझे देखने को नहीं मिलेगा। और दूसरी तरफ मेरा दोस्त कह रहा है कि छोड़ ना, खा ले, जिंदगी का क्या पता है, देखा जाएगा जो होगा। तो ये बड़ी ही एम्बिगियस सी बात कर दी। तो ऐसी जो बातें होती है वो वीक आर्ग्यूमेंट के अंदर हमारी काउंट होती है, ठीक है। जो दूसरे वाले फ्रेंड ने मुझे कहा है वो एम्बिगियस बात है, पहले वाले फ्रेंड, फ्रेंड ने तो मुझे प्रॉपर जो है गाइड किया है, तो वो एक मेरा स्ट्रॉन्ग आर्ग्यूमेंट है, राइट। स्ट्रॉन्ग आर्ग्यूमेंट की कैटेगरी के अंदर आप डाल सकते हो जो चीज यूनिवर्सल फैक्ट है, ठीक है, यूनिवर्सल फैक्ट, यूनिवर्सल फैक्ट हमेशा आपके स्ट्रॉन्ग आर्ग्यूमेंट के अंदर होता है। फॉर एग्जाम्पल मैंने कहा, एक स्टेटमेंट कही कि लेट्स सेज, अ, राजस्थान के अंदर जो है लिकर, अ, जो है बैन कर देनी चाहिए, ठीक है, तो, अ, गुजरात की तरह, सॉरी गुजरात की तरह राजस्थान के अंदर जो है लिकर बैन कर देनी चाहिए, ऐसा मैंने कह दिया। तो मेरे एक दोस्त ने मुझे जो है आर्ग्यूमेंट किया कि देख भाई, गुजरात की जो इकोनॉमी है वो लिकर के ऊपर ज़्यादा निर्भर नहीं करती है, वहाँ पे फैक्ट्रीज है, बहुत सारी, अ, बहुत सारी इंडस्ट्रीज हैं जहाँ से उनका रेवेन्यू जनरेट हो जाता है। लेकिन अगर यहाँ पर राजस्थान में, क्योंकि इसकी इकोनॉमी जो बहुत ज़्यादा लिकर के ऊपर डिपेंड करती है, तो अगर तू यहाँ पे बैन करेगा तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी। तो एक यूनिवर्सल फैक्ट की बात कर दी, तो ये मेरा क्या हो जाएगा, एक स्ट्रॉन्ग आर्ग्यूमेंट हो जाएगा। वहीं वीक आर्ग्यूमेंट के अंदर आप डाल सकते हो जो चीज़ सुपरस्टिशन होती है, ठीक है, सुपरस्टिशन होती है। सुपरस्टिशन से मेरा क्या मतलब है, मैंने कहा कि, अ, फॉर एग्जाम्पल मैं पढ़ने बैठ रहा हूँ, ठीक है, मैं पढ़ने बैठ रहा हूँ और उससे पहले मेरी मम्मी जी ने मुझे कहा कि भाई जाओ और जाके दूध लेकर आओ। अच्छा जी, देखो मैं तुम्हें बता दूं, ठीक है, मैं <laughs> पढ़ाता हूँ, सब कुछ है, पर मेरे घर का दूध आज भी मैं ही लेकर आता हूँ, तो आप लोग भी अगर लेकर आते हो तो इसमें शर्माने वाली कोई बात नहीं है, ठीक है, सब लेकर आते हैं। तो भाई मेरी माता जी ने कहा कि भाई जाके दूध लेकर आओ, ठीक है, मैं घर से निकला और एक बिल्ली आई, उसने वो ऐसे क्रॉस करके चली गई और अब मैं वहां से जा ही नहीं रहा। तो ये कैसी बात होगी, अंधविश्वास वाली बात होगी। तो जहां कहीं भी अंधविश्वास वाली बात होती है वो एक वीक आर्ग्यूमेंट के अंदर काउंट की जाती है, ठीक है। अच्छा जी, स्ट्रॉन्ग आर्ग्यूमेंट की कैटेगरी के अंदर आप डाल सकते हो एक्सपीरियंस, ठीक है, जो कोई भी आपको एक्सपीरियंस से वो बात बोलेगा वो आपकी एक स्ट्रॉन्ग आर्ग्यूमेंट के अंदर आती है। ठीक है, वहीं अगर आप वीक आर्ग्यूमेंट के अंदर डाल सकते हो कंपैरिजन। ठीक है, जब भी कहीं पे कंपैरिजन किया जाएगा, तुलना की जाएगी, वो एक वीक आर्ग्यूमेंट के अंदर काउंट किया जाता है। क्लियर है बच्चे? अच्छा जी, चौथा स्ट्रॉन्ग आर्ग्यूमेंट के अंदर जब कभी भी एकमात्र रास्ते की बात होगी कि ये एकमात्र रास्ता है, मतलब एकमात्र कह रहा हूं, सॉरी सॉरी सॉरी, कि ये एक रास्ता है, इसके अलावा भी और रास्ता है, जब भी वन वे की बात होगी तो वो एक स्ट्रॉन्ग आर्ग्यूमेंट के अंदर काउंट किया जाएगा। और वहीं जब भी ओनली वे की बात की जाएगी, ठीक है, कि फॉर एग्जाम्पल आप समझ सकते हो, आ, मैंने कहा अगर मान लो कोई आपको ये कहता है कि educaptain से पढ़ना ही ओनली वे है आपको एक ड्रीम कॉलेज तक पहुंचाना, तो ये एक वीक आर्ग्यूमेंट हो गया। नहीं, ऐसा नहीं है। educaptain से पढ़ना एक रास्ता जरूर है, ठीक है, एक बेहतर रास्ता जरूर है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ एकमात्र रास्ता नहीं है। और अगर कोई इंस्टीट्यूट भी आपको ये कह रहा है ना कि हाँ उनके, उनका कोर्स आपने एनरोल कर लिया तो आपका सिलेक्शन हो ही जाएगा, ट्रस्ट मी, बेवकूफ बना रहे हैं, ठीक है, सब, सब बेवकूफ बना रहे हैं अगर आपको, अगर ऐसा है तो, ठीक है। कभी भी किसी कोर्स को सिर्फ परचेज कर लेना ही जो है श्योरिटी नहीं देता कि आप कॉलेज तक पहुंचोगे या नहीं पहुंचोगे, ठीक है। आपने कितनी मेहनत की है, उस कंटेंट पे आपने कितनी प्रैक्टिस की है, वो मैटर करता है, ठीक है। खैर एनीवेज, तो क्वेश्चन नंबर वन की तरफ चलते हैं। क्या कहता है? कहता है should all the foreign goods be, uh, should foreign, should all foreign goods export be ban in the country. वो कहता है जितना भी फॉरेन गुड्स एक्सपोर्ट होता है वो उसको बैन कर देना चाहिए। तो आर्ग्यूमेंट क्या कहता है? No, foreign exchange comes from import export of foreign goods in into the country. तो ये देखो एक, uh, बिल्कुल इसने फैक्ट की बात कर ली, हम रेड कलर ले लेते हैं यहाँ पे। तो उसने यहाँ पे क्या बात कर दी, एक फैक्ट की बात कर दी कि हाँ भाई जितना भी फॉरेन एक्सचेंज होता है वो इंपोर्ट एक्सपोर्ट से ही आता है, तो ये बैन नहीं होना चाहिए। तो ये फैक्ट की बात हो गई, तो बिल्कुल ट्रू हो गया। फिर एक आर्ग्यूमेंट कहता है yes this will make our country's product available only here. वो कहता है कि हाँ इससे क्या होगा, अगर फॉरेन गुड्स जो है वो कंट्री में आने बंद हो गए तो हमारी कंट्री के प्रोडक्ट यहीं रहेंगे। ये कैसी बात होगी, इससे फायदा क्या है? कोई फायदा नहीं है, नो, कोई लॉजिक नहीं है। तो यहाँ पे क्या है, नो लॉजिक, कोई लॉजिक ही नहीं है इस बात के अंदर। तो ये मेरा क्या हो जाएगा, इनवैलिड हो जाएगा। एक बात मैं आपको बताता हूँ, देखो एक बात ध्यान रखना, आइदर और की सिचुएशन, आइदर और जो हमारी सिचुएशन होती है वो कभी भी आपकी स्टेटमेंट और आर्ग्यूमेंट के अंदर नहीं आती, ठीक है, क्योंकि ये दोनों बातें आपस में ही कॉन्ट्राडिक्ट कर रही होती है। तो जब आपस में ही कॉन्ट्राडिक्ट कर रही है तो यहाँ पे आइदर और आएगा कैसे, तो यहाँ पे नहीं आता कभी भी, अ, स्टेटमेंट और आर्ग्यूमेंट में आइदर और की सिचुएशन नहीं जनरेट होती, ठीक है, क्लियर है। आगे चलते हैं।
कहता है should liquor production be banned due to the increase rate in drunk habit of youth. वो कहता है यूथ के अंदर अगर हमारी लिकर, अ, ड्रंक हैबिट बढ़ रही है तो उससे मतलब हमें लिकर बैन कर देना चाहिए, ऐसा स्टेटमेंट कह दिया है। पहला आर्ग्यूमेंट आता है yes this is the only way, this is the only way to get rid of drunk habits of youth. कहता है लिकर बंद कर देना ही, बैन कर देना ही एकमात्र रास्ता है जिससे यूथ जो है वो ड्रंक हैबिट को छोड़ेगा। तो एकमात्र रास्ता नहीं है, बहुत सारे कैंपेन हम रन कर सकते हैं, उनको समझा सकते हैं, बहुत और मतलब मेडिकल ट्रीटमेंट्स भी काफ़ी होते हैं जिससे जो है ड्रंक हैबिट को छुड़ाया जा सकता है। ओनली वे, और मैंने आपको बताया है कि जब कभी भी ओनली वे होगा तो वो सिर्फ पागल बनाया जाएगा, ठीक है, ओनली वे कुछ नहीं होता, बहुत रास्ते होते हैं आपके पास। आगे कहता है no, from the production of liquor government gets heavy revenue, only the ban of liquor production is not the way to get rid, rid of the youth habit. तो एक बात बताओ, उसने यहाँ पे क्या एक, एक जो है सपोर्ट कर दिया, इस बात को वेल एक्सप्लेन कर दिया कि जो, अ, प्रोडक्शन ऑफ लिकर जो गवर्नमेंट को है बहुत अच्छा हैवी रेवेन्यू जनरेट होता है इससे, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा एक, अ, वैलिड आर्ग्यूमेंट हो जाएगा, ठीक है, बात है समझ में। चलते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमारा एक टेलीग्राम ग्रुप है जो कि आपको बिल्कुल ज्वाइन करना है। आपको यहाँ पे बिल्कुल सीक्वेंस के अंदर हमारी वीडियो लेक्चर्स मिल जाते हैं मेजर टॉपिक्स के साथ ही साथ मिनी मॉक्स आपका वेट कर रहे होते हैं। मतलब कि अगर आप ये लेक्चर भी देख रहे हैं तो इसके बाद एक मॉक आपका वेट कर रहा है और वो आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे मिलेगा। देन उसके बाद लाइव मेंटोरशिप, जहाँ पे हमारे prince सर और हमारे टॉपर्स आपको गाइड करते हैं कि किस तरीके से आपको जो है अपनी तैयारी को आगे बढ़ाना है। लेटेस्ट अपडेट्स आपके एग्जाम से रिलेटेड जितने भी अपडेट्स होती है आपको टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाते हैं। वोकैबुलरी शॉर्ट्स, करंट अफेयर्स, सब कुछ आपको टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाता है। चलते हैं आगे। एक स्टेटमेंट कह दिए, शुड जू बी क्लोज, क्या जू जो है उसको क्लोज कर देना चाहिए? एक आर्ग्यूमेंट आया no, animal are kept in captivity for the sake of our environment. वो कहता है कि एनिमल्स को कैप्टिविटी में रखा जाता है, पिंजरे में रखा जाता है, वो हमारे एंटरटेनमेंट के लिए रखा जाता है। क्यों भाई? तुम कहीं के नेता हो कि <laughs> तुम्हारे एंटरटेनमेंट के लिए जानवरों को जो है उसके अंदर रखा जाए, एंटर उसके अंदर पिंजरे के अंदर रखा जाए। और अब तो जू में ऐसा होता भी नहीं है, उनको जो है एक बायोडाइवर्सिटी जो है, अ, एक थोड़ा सा एरिया बना के दे दिया जाता है। फॉर एग्जांपल अगर, अगर टाइगर को रखा जा रहा है तो उसको जो है कुछ एरिया दिया जाता है ताकि वो वहाँ पे फ्रीली घूम सके, अब पिंजरे में नहीं रखा जाता। तो एक वीक आर्ग्यूमेंट हो गया। तो आगे कहता है yes imprisoning animals is a crime. वो कहता है कि जू बंद होना चाहिए क्योंकि हाँ, क्योंकि जू के अंदर जो इम्प्रिजनिंग, अ, जो जानवरों की इम्प्रिजनिंग है वो क्राइम है, ये एक वैलिड है, ये हमारा एक वैलिड हो जाता है। ठीक है, आगे चलते हैं। कहता है, uh, should there be a different rate of interest for term deposit of varying du-, uh, duration in the banks. अच्छा, वो यहाँ पे ये बात कर रहा है कि फॉर एग्जांपल एक बंदा अगर छः महीने के लिए पैसे जो है बैंक के अंदर डिपॉजिट कर रहा है और एक बंदा जो है वो मान लो तीन साल के लिए बैंक के अंदर जो है पैसे डिपॉजिट कर रहा है, तो दोनों के लिए जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होना चाहिए वो अलग-अलग होना चाहिए, ऐसी एक स्टेटमेंट कह दी गई है। आर्ग्यूमेंट देखते हैं, कहते हैं no, most countries of the European Union has rejected this idea in a very short period of time. वो कहता है कि बहुत सी यूरोपियन यूनियन की जो कंट्री है उन्होंने इसको रिजेक्ट कर दिया। तो भैया यहाँ पे आप क्या कर रहे हो, कम, अ, अ, कंपेयर कर रहे हो, और कंपैरिजन कभी भी हमारा एक स्ट्रॉन्ग आर्ग्यूमेंट नहीं होता। भाई एक बात बताओ, यूरोपियन यूनियन ने अगर रिजेक्ट कर दिया तो जाहिर सी बात है, अ, यूरोपियन यूनियन ने अगर रिजेक्ट कर दिया तो इसका मतलब ये कहीं से कहीं भी नहीं निकलता कि ये जो फॉर्मूला आपकी कंट्री में काम ना करे। ठीक है, बात अरे समझ में, तो ये हमारा वैलिड आर्गुमेंट नहीं होगा। कहता है yes this will be much simple for common people and they will be encourage to keep the more money in the banks. वो कहता है कि हाँ ये बहुत सिंपल तरीका है और ये लोगों को इनकरेज करेगा कि वो अपनी मनी को बैंक के अंदर रखे। तो ये एक वेल एक्सप्लेन चीजें हो गई। ठीक है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, एक वैलिड आर्ग्यूमेंट हो जाएगा। आगे चलते हैं। आगे बढ़ने से पहले हमारा एक प्रीमियम कोर्स है जो कि आपको जो बिल्कुल लेना चाहिए। मैं आपको बताता हूँ इसके फीचर्स देखो यार, यहाँ पे आपको ना इंडिया के टॉप फैकल्टीज के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं, साथ ही साथ हैंड रिटन बुक्स जो कि फैकल्टीज ने खुद आपके लिए डिजाइन किया, अपने हाथों से लिखी, आपके घर तक डिलीवर होती है। एग्जाम स्पेसिफिक मॉक्स जहाँ पे आप एक एग्जाम लाइक एनवायरनमेंट के अंदर हर एक chapter wise full length wise अपने, अ, अपनी तैयारी को जज कर सकते हो। लाइव मेंटोरशिप जहाँ पे prince सर हमारे टॉपर्स आपको गाइड कर रहे होते हैं, बिल्कुल इन डेप्थ बताते हैं कि आपको क्या करना है तैयारी के दौरान, क्या नहीं करना। लाइव मैराथन्स जो कि फैकल्टीज आपके लिए शेड्यूल करते हैं, जहां पे हर एक टॉपिक के ऊपर भरपूर क्वेश्चंस वो आपको लाइव सॉल्व कराते हैं। और अगर आपको हमारे बैच से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो स्क्रीन के ऊपर आपके ये नंबर आ रहा है, आप बैच से रिलेटेड इंफॉर्मेशन ले सकते हैं व्हाट्सएप ड्रॉप करके। चलते हैं। कहता है should, uh, government again start pension scheme for the government employees. कहता है कि गवर्नमेंट को जो है जो, uh, पेंशन स्कीम है वो फिर से जो है गवर्नमेंट एम्प्लॉयज के लिए चालू कर देना चाहिए, क्या ऐसा होना चाहिए, वो एक, एक क्वेश्चन पूछ रहा है। तो argument yes from this retired employ will not face difficulty in their old age. एक आर्ग्यूमेंट आ रहा है कि हाँ जो ओल्ड लोग होते हैं उनको रिटायरमेंट के बाद जो है, अ, बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी फेस नहीं करनी पड़ेगी। तो ये एक वेल एक्सप्लेन्ड एक अच्छा तर्क दिया उसने, तो ये एक हमारा क्या हो जाएगा, वैलिड आर्ग्यूमेंट हो जाएगा। कहता no this will be burden will, uh, एक second, no from this the burden will increase on exchequer. भाई एक्सचेकर के ऊपर जो है इसके ऊपर, कोई बर्डन नहीं आएगा, वो मतलब बर्डन आ जाएगा। यस ये बात भी बिल्कुल ठीक है कि एक्सचेकर के ऊपर जो है बर्डन आ जाएगा। तो यहाँ पे देखो, अब यहाँ पे आइदर और हमारा नहीं आता तो यहाँ पे मेरा क्या हो जाएगा, बोथ Arguments आर वैलिड। ठीक है, तो यहाँ पे बोथ वाली सिचुएशन मेरी करेक्ट हो जाएगी। आगे चलते हैं, क्या कहता है, कहता है is it sufficient to assume only bursting crackers in festival is only responsible for air pollution. वो कहता है कि क्या ये अज्यूम कर लेना ठीक है कि सिर्फ और सिर्फ जो, अ, बम है उसको जलाना ही जो है एयर पॉल्यूशन का एकमात्र रीजन है। ठीक है, तो आर्ग्यूमेंट कहता है yes from this air pollution increase. कहता है हाँ इससे एयर पॉल्यूशन इंक्रीज करता है। अब एक बात बताओ, क्या इसको एक्सप्लेन किया है ठीक से? भाई अगर वो बताता कि पहले हमारा जो है एयर पॉल्यूशन इस लेवल पे था, ब-, जिस दिन हमने बम, अ, हमारे क्रैकर्स जो है वो जलाए उसके बाद एयर पॉल्यूशन इतना आ गया, तो इतनी मात्रा में जो है वो, अ, एयर पॉल्यूशन निकला है, उससे पहले जो है अगर बढ़ भी रहा था तो बहुत कम रेट से बढ़ रहा था, ऐसी कोई एक्सप्लेनेशन नहीं दी, तो ये मेरा क्या हो जाएगा, ये मेरा एक इनवैलिड आर्ग्यूमेंट हो जाएगा। आगे देखो, no from air pollution only crackers are not responsible while many other things are responsible, so assuming the crackers are responsible is not sufficient. वो कहता है कि एयर पॉल्यूशन के लिए सिर्फ, अ, क्रैकर रिस्पॉन्सिबल नहीं है, अ, और भी कई चीज़ें रिस्पॉन्सिबल है, तो ये अज्यूम कर लेना कि क्रैकर रिस्पॉन्सिबल है सफिशिएंट नहीं होगा। एक बात बताओ, उसने कुछ एक्सप्लेन किया, उसने ये कह दिया कि और भी चीज़ें जो है रिस्पॉन्सिबल है, कौन सी चीज़ें, कैसी चीज़ें, कहाँ की चीज़ें, कुछ एक्सप्लेनेशन तो दो, उसने कोई एक्सप्लेन नहीं किया, तो ये भी मेरा क्या हो जाएगा, इनवैलिड हो जाएगा। तो बोथ Arguments आर इनवैलिड, ये मेरा इसका आंसर हो जाएगा। क्लियर है? सो आई होप आपको स्टेटमेंट एंड Arguments के अंदर एक क्लैरिटी मिली होगी किस तरीके से हमें क्वेश्चंस को अटेम्प्ट लेना चाहिए, और क्रिटिकल थिंकिंग की सीरीज के आपने इसको बहुत अच्छे से एंजॉय किया होगा। सो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, मुझे दीजिए इजाजत। Till then bye bye, take care.